इन आंखों को देखिए, इन आंखों ने खून देखा है। इनके सामने पीड़ित ने अपनी जान की भीख मांगी, लेकिन इसने उन्हें नहीं बख्शा। ये है पुर्तगाल के पहला serial killer Diego Alves. 150 साल पहले मौत हो चुकी है, लेकिन आज भी इस कोल्ड ब्लडेड क्रिमिनल की आंखों में देख सकते हो आप, क्योंकि इनका कटा हुआ सर आज भी रखा गया है लिस्बन पुर्तगाल में एक हॉस्पिटल की बेसमेंट में। एग्जैक्टली क्या हुआ था इसके साथ, ये कहानी किसी डिटेक्टिव स्टोरी से कम नहीं है। इसमें है बहुत सारे अनएक्सपेक्टेड ट्विस्ट। डिएगो सिर्फ एक serial killer नहीं है, साथ ही साथ विक्टिम भी। आज भी क्यों उसका सर प्रिजर्व करके रखा गया है, कैसे और क्यों उसके सर को काटा गया है। साल 1836 शराबी डिएगो के माँ की मौत हो जाती है। Diego was heart broken. तभी उसकी मुलाकात हुई ब्यूटीफुल मारिया गार्टूडिस से। डिएगो को लगा एक बेकार लड़के से मारिया इम्प्रेस नहीं होगी। तब उसने डिसाइड किया कुछ शॉर्टकट तरीके से ज्यादा पैसा कमाना है। तभी से शुरू हुआ मौत का खेल। डिएगो ने एक परफेक्ट क्राइम की प्लान बनाया। उन्हीं लोगों को उसने अपना शिकार बनाया जिन्हें उनकी फैमिली कभी तलाश नहीं करेंगे। उसके टारगेट थे गरीब किसान जो लिस्बन के बाहर से आते थे अपना फसल बेचने। उन लोगों को फसल बेचकर रात की अंधेरे में एक सुनसान पुल पार करना होता था और डिएगो उन्हें वहीं पे लूट कर 60 मीटर हाइट के उस ब्रिज से नीचे पुल में ब्लाइंड फोल्ड करके फेंक देता था। इंस्टेंट मौत हो जाती थी, बॉडी पे कोई मारपीट के साइन भी नहीं। अथॉरिटी को लगा उन लोगों ने सुसाइड किया होगा। लिबरल इवोल्यूशन के टाइम ये घटना घटी जब many people lost their job. सबको लगा उन होपलेस लोगों ने सुसाइड किया होगा डिप्रेशन में। 4 साल तक ये चला और diogo alves ने 70 लोगों की जान ले ली और पकड़ा नहीं गया। उसने एक गैंग बनाया और अब लोगों के घर में डाका डालने लगा और एक दिन वो पकड़ा गया। उसे फांसी की सजा सुनाई गई, लेकिन उसका सर क्यों काटा गया? किसे एक क्रिमिनल का सर चाहिए? साइंटिस्ट को उसका सर चाहिए था रिसर्च करने के लिए। एक खूनी का सर नॉर्मल इंसानों से अलग होता है। रिसर्चर्स को अपना थ्योरी प्रूफ करना था। उनके मुताबिक हाई फोरहेड का मतलब स्मार्टनेस। डिएगो का फोरहेड हाई नहीं था, फिर कैसे उसको 4 साल तक पुलिस पकड़ नहीं पाई? उनका और एक थ्योरी था, पोटेंशियल क्रिमिनल्स के आईब्रोज प्रोमिनेंट और आर्च शेप में होता है। डिएगो के आईब्रोज वैसा नहीं था, लेकिन ये फीचर था मदर टेरेसा का, जिनको दुनिया का काइंडेस्ट पर्सन माना जाता है। रिसर्चर्स के और भी बाकी थ्योरी फेल हुए, इसलिए उन्होंने उसके सर को प्रिजर्व करके रखा ताकि फ्यूचर में नया टेक्नोलॉजी के सहारे उसके सर को स्टडी किया जा सके। कब तक उसका कटा हुआ सर रखा जाएगा? कभी तो उसे इंसाफ मिलेगी।